दोस्तों, इंडियन ऑयल में काफ़ी शानदार भर्ती निकल कर आ चुकी है 1720 पदों पर, जो कि अप्रेंटिसशिप के तौर पर होने वाले हैं। इसमें अगर आप 10वीं पास है, आईटीआई किए हुए हैं, साथ ही साथ अगर आप 12वीं सिर्फ पास है या इसके अलावा आपने डिप्लोमा किया है, ग्रेजुएशन किया है, उन तमाम कैंडिडेट को यहाँ पर मौका है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें इस बार बदलाव ये हुआ है कि इसमें आपकी सिलेक्शन प्रक्रिया जो होगी आपके रिटन टेस्ट के आधार पर होगा। जितना अच्छा आप स्कोर लाएंगे इससे अनुसार इसमें आपकी सिलेक्शन प्रक्रिया होने वाली है। तो पूरी जानकारी इस video में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको लाइव दिखाई जाएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। इस प्रकार की लगातार अपडेट आप तक मिलती रहेगी। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताते हैं।
ये अप्रेंटिसशिप के पदों पर यह जो बहाली होने वाली है करीब 1720 पदों पर होने वाली है, जिसमें ट्रेड अप्रेंटिसशिप अलग अलग पोस्टों पर रखी गई है, जैसे डाटा एंट्री ऑपरेटर है, अकाउंटेंट है, सिक्योरिटी असिस्टेंट है, ये ऐसे बहुत सारे पोस्ट रखे गए हैं। इसके रिगार्डिंग हमने डिटेल वीडियो बनाकर आपको आज ही जानकारी दिया था कि इंडियन ऑयल में जो अप्रेंटिसशिप वाली बहाली है इसके लिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए, किस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए, पूरी जानकारी इस वीडियो में हमने बहुत ही बारीकी से बताया है। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा तो एक बार देख लीजिएगा, सारा डाउट कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। फिर भी हम आपको शॉर्ट में कुछ जानकारी आपको बताते हैं, फिर आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस हम आपको बताएंगे कि कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए, अगर आप 12वीं पास है, डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर अप्लाई करना चाहते हैं और आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप इस पोस्ट पर आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसका कोड 111 है, जिसमें सर्टिफिकेट मांगेगा। लेकिन वैसे बच्चे जिनके पास कोई भी सर्टिफिकेट नहीं है, सिर्फ वो 12वीं पास है, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए वो अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं 110 वाले कोड पे। ये 12 महीने की आपके ट्रेनिंग पीरियड होगी और ट्रेनिंग के लिए जो आपके सेंटर बनाए गए हैं ये आपको जगह आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर किस सेंटर पर कितने सीटें किस कैटेगरी में है उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अकाउंटेंट का है, जिसमें अगर आपने 3 सालों वाला बीकॉम किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे और भी पोस्ट है सिक्योरिटी असिस्टेंट का, जिसमें 3 सालों का अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, B A B S C BCom apply कर सकते हैं। 15 महीने की ये ट्रेनिंग पीरियड आपकी होने वाली है। तो इस प्रकार विभिन्न सारे ट्रेडों में ये बहाली प्रक्रिया होने जा रही है, जिसके लिए आवेदन भी शुरू कर दिए गए हैं। ये इनका ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आप आकर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आपको बता दें इस बार क्या हुआ कि ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आपकी जो सिलेक्शन होगी, जो आपकी रिटन टेस्ट होगी उसके आधार पर होगा। मतलब जितने बेहतर आप रिटन टेस्ट में स्कोर लाएंगे उसी अनुसार इसमें आपकी चयन प्रक्रिया होने वाली है। बाकी इनका नोटिफिकेशन आप यहीं से डाउनलोड कर कर पूरी जानकारी को आप रीड आउट कर सकते हैं और यहाँ से आप जिस भी ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसके सामने क्लिक करेंगे। जैसा कि हमने बताया कि सबके लिए कोड निर्धारण किया गया है। बहुत सारे ऐसे भी ट्रेड है जिसमें सिर्फ आप 10वीं पास है और अगर आपने आईटीआई किया उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। ये एक पोस्ट आपका है, देखेंगे, जो कि ट्रेड अप्रेंटिसशिप है फिटर के लिए। मैट्रिक अगर आपने पास है और आईटीआई फिटर ट्रेड में किया तो इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देख लीजिए आपके पास किस प्रकार योग्यता है, उस वाले कोड के सामने आपको क्लिक कर कर प्रोसीड वाले विकल्प पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखेंगे आपको रिफाइनरी सबसे पहले बोला जाता है सिलेक्ट करने के लिए। इन बातों को ध्यान रखेंगे। यहाँ पर क्लियर बताया गया कि जो रिटर्न आपकी टेस्ट होगी, जो भी आयोजन होगा, जो भी आप रिफाइनरी यहाँ पर चुनते हैं उसी जगह पर आपको जो है एग्जाम होगा। मतलब कि समझ लीजिए कि अगर मान लीजिए बरौनी बिहार से अगर आप है तो बरौनी को चुनेंगे तो बिहार में ही आपकी सेंटर होगी एग्जाम का। इन बातों को ध्यान रखिएगा। बाकी आप किसी भी रिफाइनरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो रिफाइनरी आप यहाँ पर चुनेंगे वहीं जाकर आपको एग्जाम देनी होगी। तो जो रिफाइनरी से अगर आपको अप्लाई करना है उसको एक बार यहाँ पर क्लिक करके उसे सेलेक्ट कर देना, ये आपका सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर प्रोसीड का, जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपके सामने यहाँ पर देखेंगे अप्लाई now का ऑप्शन मिलेगा, जिस वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। पूरी गाइडलाइन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा नेक्स्ट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको अपना नाम यानी फर्स्ट नेम डालना है। मिडिल नेम होगा तो इस बॉक्स में, अन्यथा लास्ट नेम इस बॉक्स में आपको फिल करनी है। बाकी आप अपना जेंडर बताएंगे, मेल है या फीमेल है, आपकी शादी हो चुकी है तो मैरिड अन्यथा सिंगल वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर मिलता है, पहले आपको डेट फिर मंथ और फिर ईयर का चयन करना है। पिताजी का जो नाम होगा इस बॉक्स में फिल करेंगे, माताजी का नाम आप फिल करेंगे। अगर आप विवाहित होंगे तो आप अपने पति पत्नी का नाम आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। रिलीजन बतानी है, किस धर्म से आप बिलोंग करते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, उससे आप चयन करेंगे। आप अपनी कैटेगरी बताएंगे किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। जिस राज्य के आप निवासी होंगे उस राज्य को यहाँ से आपको चयन करना है। अब यहाँ पर आपको कास्ट का नाम लिखना होगा, S C, S T, O B C वाले होंगे तो जिस भी कास्ट से आप बिलोंग करते होंगे उसका नाम आप यहाँ पर लिख लेंगे। आपका जो भी कास्ट सर्टिफिकेट होगा जो आपने बनवाया होगा वो अगर आपके पास है तो यहाँ पर आप बताएं कि किस डेट को आपने बनवाया है, डेट, मंथ, ईयर आप बताएंगे। अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है तो उसकी जानकारी आपको यहाँ पर बतानी है। फिजिकल हैंडीकैप है तो इस नो में जानकारी को देंगे, तो अगर नो करेंगे तो ये जानकारी आपको भरने की जरूरत नहीं है। अगर चालीस प्रतिशत या इससे अधिक आपके अंदर दिव्यांगता है तो यहाँ पर एस कर कर इसकी जानकारी आप फिल कर सकते हैं। नीचे आना है, एक्स सर्विसमैन है तो उसकी जानकारी आपको बतानी है, नहीं है तो आपको इसे ऐसे ही छोड़ देना है। अब यहाँ पर आपको घोषणा करना होगा कि आप अनफिट तो नहीं है, तो यहाँ पर सिंपली आपको नो वाले विकल्प पर क्लिक कर देना है। आपको नीचे आना होगा, अपना जो भी एड्रेस होगा करस्पॉन्डेंस एड्रेस, वो एड्रेस आप बताएंगे। जैसे एड्रेस वन में आप अपना विलेज लिख सकते हैं, एड्रेस टू में पोस्ट ऑफिस लिख सकते हैं, एड्रेस थ्री में पुलिस स्टेशन लिख सकते हैं। बाकी आप अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम सिटी में लिख सकते हैं। पिन कोड को डालेंगे, स्टेट को आपको यहाँ पर डालना है जहाँ भी आप रह रहे होंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके अलावा जो नियरेस्ट आपकी रेलवे स्टेशन होगी उसका नाम आपको लिखना है, ईमेल आईडी आपको डालना है, ऑप्शनल ईमेल आईडी देना चाहे तो आप दे सकते हैं, अन्यथा इसे छोड़ सकते हैं। यहाँ पर फोटो सिग्नेचर जब भी आप, आप अपलोड करें तो इसका साइज का ध्यान रखें, चार के बी से नीचे का नहीं होना चाहिए। अगर अपलोड ना ले तो यहाँ पर हाइट जो है चालीस पिक्सल और इसका विड्थ डेढ़ सौ पिक्सल में रखें। आपकी जो फोटो होगी ये दस केबी से नीचे का नहीं होना चाहिए, अन्यथा अपलोड आपका नहीं लेगा। उसके बाद नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अगला डिटेल आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल आती है। क्वालिफिकेशन जैसे आपने जो पोस्ट चुना होगा उसी अकॉर्डिंग यहाँ पर क्वालिफिकेशन देखने को मिलेगा। जैसे हमने डाटा एंट्री चुना है तो यहाँ पर बता रहा है कि इसमें ट्वेल्थ चाहिए, आपको बताना होगा। और यहाँ पर बताया गया है कि आपके पास जो है कम से कम 50% अंक होने चाहिए बारहवीं में, वो ये बता दिया गया है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो ठीक है, नहीं है फिर भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस वाले कॉलम में आप जीरो लिखकर आगे बढ़ सकते हैं। जैसे यहाँ पर पहले बोला गया है कि जो भी आपने ये पढ़ाई किया बारहवीं का, ये आपका फुल टाइम था, तो यहाँ पर आपको एस वाले विकल्प पर क्लिक करना है। उसके बाद बताया गया कि जो आपने ये जो कोर्स चुना है ये आप पास कर चुके हैं, तो यहाँ पर आपको एस करना है। नीचे आना है, आपने जिस इंस्टीट्यूट या जिस स्कूल से बारहवीं पास किया है उसका नाम फिल करेंगे, बोर्ड का नाम आप यहाँ पर बताएंगे और बताना है। अब यहाँ पर मंथ और ईयर बतानी है कि जिस साल आपने जो भी कोर्स यहाँ पर आपको देखने को मिलता है बारहवीं, तो बारहवीं में कब आपने एडमिशन लिया था वो मंथ और ईयर बताएंगे। अगर मान लीजिए कोई कैंडिडेट डिप्लोमा वाले कोर्स चुनते हैं, ग्रेजुएशन वाले चुनते हैं, तो ग्रेजुएशन की बतानी होगी आपको कि किस मंथ में आपने वहाँ पर दाखिला करवाया है, वो आप इन बातों को ध्यान रखेंगे। ये ऊपर वाला कोर्स के बारे में बोला जाता है। कब आपने पास आउट किया है वो मंथ और ईयर को यहाँ पर आप चुनेंगे। कोर्स का ड्यूरेशन क्या था, तो मान लीजिए आपने इंटरमीडिएट किया है तो इंटरमीडिएट चुनेंगे तो वो दो सालों का होता है, तो यहाँ पर आप बताएंगे कि दो साल का है। अगर मान लीजिए आप स्नातक वाले कोर्स के लिए अप्लाई करते तो स्नातक तीन सालों का है, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग जानकारी को फिल करेंगे। बाकी आपका जो रिजल्ट है वो कब पब्लिश हुआ है वो डेट, मंथ, ईयर को यहाँ पर चुनेंगे। ये जानकारी आपके मार्कशीट पे नीचे में मिल जाता है कि कब आपका रिजल्ट जारी हुआ है। यहाँ पर देखेंगे आपकी डेट, मंथ और ईयर तीनों मिल जाता है। वही डेट आप यहाँ पर डालेंगे, गलती आपको नहीं करना है, अन्यथा आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाते हैं। बाकी आप जब नीचे आएंगे, अब यहाँ पर देखिए आपकी जो भी मार्क्स के जो पैटर्न थे वो किस प्रकार था। जैसे हो सकता है आपकी ईयर, ईयर वाइज हो या आपकी सेमेस्टर वाइज हो। तो सेमेस्टर वाइज अभी आप देखते होंगे डिप्लोमा वाले जो बच्चे होते हैं या जो स्नातक वाले बच्चे होते हैं उनका होगा। अगर आप ऐसे इंटर वाले पोस्ट पे होंगे तो आपके ईयर वाइज ही होंगे, इन बातों को ध्यान रखिएगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग जानकारी को फिल करेंगे। अब यहाँ पर उसकी जानकारी देनी है। जैसे यहाँ पर कन्फ्यूजन ये होता है, हो जाएगा आपके साथ कि अगर मान लीजिए आपने बारहवीं किया है तो बारहवीं में क्या होता है कि इलेवेंथ का तो कोई मार्कशीट मिलता नहीं है, तो आपको यहाँ पर ईयर जो है सेकेंड ईयर यहाँ पर चुन लीजिएगा, क्योंकि आपका डायरेक्ट इलेवेंथ ट्वेल्थ का आपका जब ट्वेल्थ में एग्जाम होता है तब आपको नंबर मिलता है, तो सेकेंड ईयर चुनिएगा। आपको जो नंबर ट्वेल्थ में मिला है उसकी जानकारी आप यहाँ पर बताएंगे और कुल कितने का एग्जाम हुआ था उसकी जानकारी आप यहाँ पर लिखेंगे। एक ऑप्शन मिलता है ऐड रिकॉर्ड, जिस पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका जो डिटेल है यहाँ पर देखेंगे डायरेक्ट ऐड हो जाएगा। तो इसी अनुसार डिटेल को आप ऐड करेंगे। तो हमने ऐसा इसलिए किया क्योंकि ये इंटरमीडिएट वाले कैंडिडेट है इसलिए। अगर इसी अनुसार अगर आप मान लीजिए स्नातक वाले होंगे तो आपको first year, second year, third year सबकी जानकारी ऐड करना होगा, आपको गलती नहीं करना है। बाकी कोई डिप्लोमा वाले होंगे तो सेमेस्टर वाइज उनका होगा, तो सेमेस्टर वाइज जानकारी को आपको फिल करनी है। First semester, second semester, third semester में कितना था वो सभी जानकारी को फिल करेंगे। अब नीचे आएंगे, यहाँ पर बोला गया कि अगर आपने हायर क्वालिफिकेशन इस प्रकार का कोर्स किया है, बीई, बीटेक, एमबीए, तो आप यहाँ पर जानकारी यस नो में बताएंगे या परसुइंग होंगे, कर रहे होंगे तो बताएंगे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करें और एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करें। अब यहाँ पर देखिए सबके पास तो एक्सपीरियंस होगा नहीं, जिनके पास है तो आप बताइए ऑर्गेनाइजेशन का नाम, किस पोस्ट पे काम किए थे, कितने दिनों काम किए थे, जानकारी को फिल करें। नहीं है तो यहाँ पर जीरो ही रहने दे। और बाकी यहाँ पर आपको बताना है कि अगर आपने इससे पहले भी अप्रेंटिस वगैरह आपने किया है तो यहाँ पर यस नो में जानकारी को फिल करें और उसके बाद एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करें। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो आपके लिए कोई तो फी लगना नहीं है, क्योंकि सबके लिए फी माफ है। आपको डायरेक्ट एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है नेक्स्ट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर पूरी जानकारी आपको मिलती है, यहाँ पर आपको घोषणा देना है। फॉर्म का आप चाहे तो यहाँ से प्रीव्यू ले सकते हैं। अब हमने पूरी जानकारी सही डाला है, प्रीव्यू में चेक भी कर लिया है। आपको एक ऑप्शन मिलेगा वैलिडेट नाउ का, जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, इस प्रकार देखेंगे आपका फॉर्म जो है सबमिट के लिए बोलेगा। आप यहाँ पर सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक कर देंगे, आपका जो फॉर्म है सफलतापूर्वक सबमिट हो जाता है। यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिल जाता है। आप चाहे तो इसका जो प्रिंट है वो भी ले सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको पूरी जानकारी बताया कि इंडियन ऑयल का जो अप्रेंटिसशिप का फॉर्म है उसे आप कैसे फिल कर सकते हैं। बाकी हमारा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलें ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।